रोहित और आप देख रहे हैं learn investment. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Likhitha Infrastructure के बारे में, जिसके ऊपर आप में से काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट किया कि आप इसके ऊपर एक वीडियो बनाइए, तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो फटाफट सबसे पहले हम एक बार फाइनेंशियल समझ लेते हैं स्टॉक के बारे में। तो फाइनेंशियल हम चलते हैं स्क्रीन वेबसाइट पे। तो अब भाई आप देखेंगे आपने खोल रखा है यहाँ पे फाइनेंशियल्स पूरी तरह से Likhitha Infrastructure के बारे में, जिसका अगर मार्केट कैप देखेंगे तो 986 का मार्केट कैप है, यानी स्मॉल कैप कंपनी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। करंट प्राइस की बात करेंगे तो 250 का करंट प्राइस चल रहा है मार्केट के अंदर, और अगर बुक वैल्यू की बात करेंगे तो 55 का यहाँ पे बुक वैल्यू आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अभी इसमें आ, कुछ महीनों पहले, दो से डेढ़ महीने पहले यहाँ पे स्टॉक का जो स्प्लिट हुआ है, जिस वजह से स्टॉक का प्राइस जो 250 पे आ गया। अगर आप बात करें स्टॉक का प्राइस जो है 450 के आसपास तक यहाँ पे चला गया था। पी की बात करेंगे तो इतने ज़्यादा प्राइस होने के बाद भी पी बिल्कुल अंडर वैल्यू यहाँ पे इंडिकेशन देता है, आर ओ ई बहुत अच्छा देखने को मिलता है। तो ओवरऑल अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे जो है इसके जो फाइनेंशियल्स अभी तक अभी तक बढ़िया देखने को मिलते हैं। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो कंपनी कहीं ना कहीं डिविडेंड जो है बहुत कम अभी प्रोवाइड कर रही है। अभी चलते हैं आगे और डिस्कस करते हैं कि क्या डिविडेंड किस ईयर में कितना मिला और आगे क्या मिल सकता है कि नहीं। देखिए अभी हम प्रॉफिट एंड लॉस थोड़ा समझ लेते हैं। तो अगर आप 2011 के प्रॉफिट देखेंगे तो 18 करोड़ की सेल्स थी। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेल्स जो है कहीं ना कहीं ग्रोथ हुई है। किसी भी ईयर में ऐसा नहीं हुआ कि सेल्स कहीं ना कहीं नेगेटिव में गई हो, तो सेल्स अच्छी तरह से ग्रोथ हुई। 330 करोड़ की कंपनी ने अच्छी खासी यहाँ पे सेल्स बनाई है। अगर हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट की तो 57 करोड़ का नेट प्रॉफिट जो है अभी तक का ऑल टाइम हाई चल रहा है, और हर ईयर कंपनी ने अपना जो है जो नेट प्रॉफिट है ये बहुत अच्छी तरह से जनरेट किया है और ऑल टाइम हाई दिया है पिछले ईयर के हिसाब से। अगर आप देखेंगे यहाँ पे 18 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, फिर वो 20 करोड़ का हो गया, फिर वो 30 करोड़ के आसपास पहुंच गया, 45 करोड़ से 57 करोड़। तो यहाँ पे आप देखेंगे नेट प्रॉफिट जो है एक बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे जनरेट हो रहा है। पिछले दो साल से कंपनी जो है डिविडेंड दे रही है, टेन परसेंट से फोर परसेंट दिया है इस बार। आने वाले टाइम पे हमें देखने को मिल जाएगी कंपनी कितना अच्छा डिविडेंड देती है, क्योंकि देखिए अगर आप देखेंगे तो सेल्स कहीं ना कहीं इंक्रीज होने के बाद कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बहुत अच्छी तरह से इंक्रीज हुआ है। तो जब नेट प्रॉफिट का मतलब हो जाता है कंपनी के पास जो है, कंपनी के जो मालिक है उनके पास जब इतना पैसा आता है तो धीरे धीरे करके ग्रोथ कंपनी की बनती है। कंपनी का प्रॉफिट बना रही है तो कहीं ना कहीं कंपनी का प्रोडक्ट बिक रहा है और जो इन्वेस्टर्स हैं वो पैसा कहीं ना कहीं इस पर निवेश करके इसकी जो पोटेंशियल है उसका और ज़्यादा निखारता है, यानी कि और ज़्यादा उसको इंक्रीज़ करता है। इसी तरीके से अगर हम चलेंगे एक बार हम रिजर्व समझ लेते हैं तो 200 करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व है, यानी कि बैंक के अंदर 200 करोड़ का रिजर्व है। इसमें बोरिंग की बात करेंगे तो अगर मार्च 2020 में जो बोरिंग है वो ज़ीरो हो गई थी, उसके बाद मार्च 2022 में बोरिंग ज़ीरो है और सितंबर 2022 में भी यहाँ पे बोरिंग जो है बिल्कुल ही ज़ीरो है। तो जो कर्जा तो कंपनी के ऊपर वो धीरे धीरे करके बिल्कुल ज़ीरो हो गया। यहाँ पे बिल्कुल ही कर्जा आप देखेंगे बिल्कुल ज़ीरो हो गया। पहले कुछ अमाउंट पे यहाँ पे लोन था जिसको कंपनी पूरी तरह से कम ख़त्म किया, तो कंपनी के ऊपर कर्जा फ्री कंपनी है। ठीक है, तो जब कंपनी के पास कर्जा कम होता है तो उसके पास पोटेंशियल ज़्यादा होता है, उसके पास चांस ज़्यादा होते हैं कि ज़्यादा ग्रो करने का, क्योंकि अगर कंपनी को कल को पैसा चाहिए होगा तो वो इन्वेस्टर से पैसा ना लेके लोन पे ले सकती है और अपनी होल्डिंग्स को यहाँ पे बचा सकती है, यानी कि अपनी जो होल्डिंग्स उनके पास है मेजोरिटी होल्डिंग्स उनको बचा सकती है। तो यहाँ पे वो भी पोटेंशियल देखने को मिलता है कि कंपनी की जो खुद की होल्डिंग्स है प्रमोटर्स की वो कहीं ना कहीं कम डाइल्यूट यहाँ पे होगी।
ठीक है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे फिक्स एसेट्स की तो 17 करोड़ के फिक्स एसेट्स हैं, जिसमें कंपनी ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है अभी तक की 50 करोड़ की। तो ये बहुत अच्छा फिगर देखने को मिलता है कि ऑलरेडी कंपनी की जो इन्वेस्टमेंट है वो इंक्रीज होती जा रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्वार्टरली भी यहाँ पे इंक्रीज होती हुई देखने को मिल जाएगी। अब हम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर की बात कर लेते हैं, वो है प्रमोटर्स का और एफ की। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो कंपनी के 2020 में दिसंबर में 74 परसेंट के प्रमोटर्स की होल्डिंग थी, जो आज के टाइम पे जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है चार परसेंट से कहीं ना कहीं यहाँ पे डिक्रीज हुई है। चार परसेंट डिक्रीज होने के बाद यहाँ पे जो पब्लिक इन्वेस्टर्स थी उनकी होल्डिंग्स यहाँ पे बढ़ी है और जो एफ की होल्डिंग्स थी वो भी धीरे धीरे हर क्वार्टर में कहीं ना कहीं इंक्रीज हुई है, चाहे वो zero point zero one percent से हुई हो, बट लेकिन यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं यहाँ पे अच्छी खासी होल्डिंग्स जो है धीरे धीरे करके एफ की बनती जा रही है। आने वाले टाइम पे इसमें डी आई और एफ आई की होल्डिंग्स मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, क्योंकि कंपनी को अभी एक्सपेंड करने की बहुत ज़रूरत है। जैसी कंपनी अपने आप को एक्सपेंड करेगी तो उसको फंड चाहिए होता है और फंड उसको जो है फॉरेन इन्वेस्टर्स और इंडिया के इन्वेस्टर्स से ही मिल पाता है। तो जिस वजह से कंपनी की जो प्रमोटर्स की होल्डिंग कहीं ना कहीं आगे चल के डाइल्यूट हो सकती है। बात कर लेते हैं एक बार इसके ट्रेडिंग व्यू पे चलते हैं। तो अभी हम ट्रेडिंग व्यू पे यहाँ पे चार्ट खोले Likhitha का। तो अगर आप देखेंगे तो कंपनी जब से लिस्ट हुई है एक बहुत ही अच्छी तरह से ट्रेंड दिखाते हुए ऊपर तक गई है और बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे कंपनी ने सर्वाइव करके कम बैक देखिए एक अच्छा खासा टारगेट यहाँ पे जनरेट किया है। तो अभी हम करंट प्राइस की एक बार बात कर लेते हैं क्या इस पर टारगेट बन सकता है। तो अभी हमने वन डे पे कैंडल को सेलेक्ट किया है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, एक बार लो बना लेता हूँ, जिससे कि हम एक अच्छा व्यू समझ में आएगा कि मार्केट जो है कितना लो तक गया था। यहाँ पे हम बात करेंगे एक सौ इक्कीस रुपये के आसपास कंपनी ने लो बनाया, ठीक है। देखिए ये जो लो है अभी जब stock split हो जाता है तो क्या होता है, जो कितना भी प्राइस होता है, जैसे अगर वन टू फोर स्प्लिट हुआ है तो कंपनी का जो प्राइस होता है वो वन फोर्थ हो जाता है। तो इसी तरीके से आप अभी ये पुराने स्टॉक की वीडियो से जज नहीं कर पाएंगे, ये लेटेस्ट वीडियो से बना रहा हूँ जिससे कि आप जो करंट प्राइस जो मार्केट में उससे आप जज कर पाएँ। तो यहाँ पे जो अगर आप प्राइस देखेंगे वन ट्वेंटी वन रुपीज़ का प्राइस देखने को मिलेगा। अगर हम यहाँ पे एक बार यहाँ पे हाई सेट कर लेते हैं जहाँ पे एक बार क्लोजिंग हुआ था, ठीक है, और अभी भी मार्केट के अंदर जो है इस प्राइस पे आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा आपको व्यू मिल सकता है। काफ़ी टाइम तक यहाँ पे आप देखेंगे दिसंबर से लेके आज फैब आ गया है, तो ऑलमोस्ट दो महीना यहाँ पे क्रॉस हो चुका है। दो नहीं मैं कहूँगा तीन तीन महीना ऑलमोस्ट यहाँ पे कवर हो चुका है। तीन महीने से कंपनी जो है सेम प्राइस पे दोबारा आ गई है। यहाँ पे क्या पोजीशन बन सकती है, जो लोग बाय करना चाहते हैं, जो लोग इस पर काफ़ी टाइम से पोजीशन देख रहे हैं, तो इसके उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो एक बार अगर मैं, ठीक है, एक बार आ, मैं एक बार सेलेक्ट करता हूँ, एक ट्रेंड लाइन ले लेते हैं, और अगर मैं यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ तो आप एक बार, ठीक है, तो ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करी है इसका मकसद क्या है बताने का। देखिए यहाँ पे ब्रश ले लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे मार्केट ने यहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट लिया इसका, और दोबारा मार्केट जो बहुत अच्छी रैली दिखाता चला गया लगातार कंटिन्यू। उसके बाद दोबारा मार्केट ने यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक बार फिर से सपोर्ट लिया। यहाँ पे काफ़ी टाइम तक मार्केट ने सपोर्ट लिया तीन से चार दिन का। यहाँ पे बहुत अच्छी एक आप कह सकते हो एक डिमांड क्रिएट हुई, बट लेकिन जो वॉल्यूम था वो धीरे धीरे करके कम होता चला गया। जो पहले जो वॉल्यूम था वो धीरे धीरे करके बिल्कुल ही कम हो गया।
उसके बाद यहाँ पे मार्केट ने फिर फोर्थ टाइम फिर से यहाँ पे रिटेस्ट किया। तो जब किसी रेजिस्टेंस को मार्केट जो लगातार इतना ज़्यादा रेजिस्टेंस को जब रिटेस्ट करता है, यानी कि इतना ज़्यादा सपोर्ट लेता है किसी चीज़ का, किसी लेवल का, तो उस टाइम पे दो चीज़ें क्रिएट, दो चीज़ें की पॉसिबिलिटी बनती है। पहली पोजीशन बनती है कि ये जो लेवल है ये ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है, ठीक है, और या तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा वीक होता जा रहा है। डिपेंड करता है कि क्या वॉल्यूम यहाँ पे क्रिएट होती है। देखिए वॉल्यूम यहाँ पे कम हो चुकी है, इसका मतलब ये है कि आने वाले टाइम पे या तो इसमें वॉल्यूम जो है बाइंग या सेलिंग के दोनों तरफ से बन सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्यों समझ रहे हैं बाइंग की वॉल्यूम बन सकती है, क्योंकि स्टॉक का जो पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा हाई है, डिमांड बहुत ज़्यादा है मार्केट के अंदर स्टॉक के बाई करने के लिए, और तीसरी जो इसकी पॉसिबिलिटी है इसके फाइनेंशियल बहुत अच्छे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होते जा रहे हैं। एक बार हम यहाँ पे एक पैटर्न भी समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमें जो पैटर्न देखना है जो आने चल बन सकता है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक राउंड बनाया और यहाँ से एक पोर्ट एक फिर से हैंडल टाइप बना सकता है। देखिए पूरी पूरी पॉसिबिलिटी नहीं बनती है, बट एक आपको मैं ओवरव्यू दे पा रहा हूँ, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है, देखिए यहाँ पे जो वॉल्यूम जो धीरे धीरे करके डिक्रीज हो रही है तो मार्केट के अंदर सेलिंग प्रेशर हो सकता है, दोबारा दोबारा स्टॉक प्राइस जो है इस लेवल तक कहीं ना कहीं आ सकता है और इस ट्रेंड लाइन को टच कर सकता है। तो इस प्राइस के आसपास अगर जो लोग बाई करना चाहते हैं तो वो एक कंसिडरेशन ले सकते हैं इस लेवल के आसपास। तो वो जो मेरे हिसाब से बाई का जो लेवल बनता है वो ये लेवल बनता है, ठीक है। एक बार मैं इसको एक्सटेंड कर लेता हूँ जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो लेवल बनता है वो ये लेवल बनता है जिसमें आपको लेवल निकल फोर फोर और टू फोर्टी फोर का लेवल निकल के आता है। तो जब टू फोर्टी फोर के आसपास यहाँ पे आएगा, रिटेस्ट करेगा और दोबारा यहाँ से आपको हैंडल बना के और यहाँ से ब्रेकआउट दे सकता है, ठीक है। अगर मार्केट इसके ऊपर निकल जाता है तो यहाँ से जो लेवल निकल के आएंगे, अब इसका टारगेट क्या निकल के आएंगे एक बार मैं आपको वो बता देता हूँ। तो यहाँ से मैं प्राइस रेंज सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ से बॉटम से मैं टॉप ले लेता हूँ और इसको मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर 24% का टारगेट निकल के आएगा, जिसमें हमारा प्राइस जो होगा स्टॉक का, अगर मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लेके यहाँ पे सेलेक्ट करूँ तो यहाँ पे जो प्राइस निकल के आएगा वो निकल आएगा थ्री थर्टी रुपीज़ का। तो थ्री थर्टी रुपीज़ का इसके टारगेट हो सकते हैं अगर आप करंट प्राइस पे बाय कर लेते हैं। जैसे मान के चलिए मैंने जिस प्राइस पे आपको बोला है, अगर आप यहाँ पे कहीं ना कहीं बाय कर लेते हैं तो यहाँ से टारगेट निकल के आएगा थर्टी फाइव परसेंट गेन। और ये जो है एक अच्छा गेन हो सकता है, क्योंकि ये मेरे को लगता है विद इन अ मंथ की बात है, क्योंकि ये जो कैंडल है वो डेज़ की कैंडल है। तो यहाँ पे जो तीन महीने का जहाँ पे होराइजन लगा है तो हो सकता है यहाँ पे दो से ढाई महीने का एक होराइजन में मार्केट जो है इस लेवल को टच करे और हमें थर्टी फाइव परसेंट का गेन दे सकता है, ठीक है। तो अगर आपको ऐसी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और जुड़िए मेरे साथ। Thank you, bye bye.